प्यारे बच्चों नमस्कार, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप बेटर होंगे, आपकी पढ़ाई लिखाई बेहतर ढंग से चल रहा होगा। चलिए भैया हम आ गए हैं, क्या आप लोग जुड़ गए? यही होता है फेमस हो जाने पे, हैं मतलब <laughs> क्या लिख रहे हैं जी, समझ में ना आता है। ठीक है चलो भैया, क्लियर है? आवाज़ पिक्चर मेरा आप तक पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा है, जल्दी बताइए। आवाज़ पिक्चर मेरा पहुंच रहा है या नहीं पहुंच रहा है, थोड़ा कमेंट्स करके बताइएगा। पावर कटा हुआ है कहाँ? फैन बंद कर दीजिएगा। चलो भैया शुरू करते हैं आज का क्वेश्चन। ध्यान रहे आज तीनों शिफ्ट का क्वेश्चन है यहाँ पे। फर्स्ट शिफ्ट में मैक्सिमम क्वेश्चन आपको आ गया है, करीब करीब 20 से 22 क्वेश्चन फर्स्ट शिफ्ट का है ना, चूँकि डिजिट भी 100% सही आया है। और सेकंड शिफ्ट थर्ड शिफ्ट तीनों का यहाँ पे हम देखेंगे, यानी कि 24 अगस्त, ठीक है भैया, 24 अगस्त का हम यहाँ पे देखेंगे। पहले देखेंगे फर्स्ट शिफ्ट का, फर्स्ट शिफ्ट में कैसा कैसा क्वेश्चन आया था, है ना, और सारे क्वेश्चन को यहाँ पे हम देखेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट बात सर पूछिए, क्लियर है? सीधे आ जाए आ जाए। चलो पहला क्वेश्चन से शुरुआत करते हैं। यहाँ पे देखिएगा, ये पहला क्वेश्चन आपका पूछा गया था कि अर्धवृत्त का परिधि निकालें, जिसका व्यास हमें दे रखा था 21 सेंटीमीटर और पाई का मान बाईस बटा सात, ऐसे भी पाई का मान बाईस बटा सात होता है। अगर अर्धवृत्त का भैया अगर आप बात करते हैं तो अर्धवृत्त ऐसा होता नहीं, इसका परिमाप की बात करोगे तो ए वाला भी काउंट होगा और ये वाला भी काउंट होगा। ये परिधि होता है वृत्त का पाई डी, तो ये अर्ध परिमाप क्या होगा, तो कहोगे पाई डी का क्या होगा, आधा होगा, और ये वाला क्या होगा, व्यास आपका हो जाएगा। यानी कि ये अर्धवृत्त का परिधि की अगर हम बात करें, अर्धवृत्त का परिधि की अगर बात करें तो ये दोनों को हमें जोड़ना होगा, यानी पाई डी बटा टू प्लस क्या करना होगा, डी करना होगा। क्लियर है, इसको इसको जोड़ना होगा। अब इसमें से पहले डी को तुम कॉमन निकाल लोगे तो आपको पड़ जाएगा पाई बटा टू, यानी कि बाईस बटा सात बटा टू, अब प्लस का वन बच जाएगा नहीं। अब डी का मान यहाँ पे दे रखा था इक्कीस, इक्कीस हम रख देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा ग्यारह दूनी बाईस हो जाएगा ना, तो आ जाएगा ग्यारह सात अट्ठारह बटा सात, इसको काटिएगा तो सतिया इक्कीस, यानी अठारह तिया चौवन, यानी इतना इसका परिधि आ जाएगा। बोलिए समझ में आया क्या? आप लोग क्वेश्चन को कर पाए हैं या नहीं, जल्दी बताइएगा। ठीक है, आज बहुत कम बच्चे हैं, क्या बात है भाई, एक बार शेयर कर दीजिएगा। और आज ही हो सके पढ़ाते पढ़ाते है ना, मिलियन सब्सक्राइबर भी होने वाला है, 500 सब्सक्राइबर घट रही है मिलियन होने में, तो कोशिश करिए एक बार है ना कि पढ़ाते पढ़ाते ही यह मिलियन पहुंच जाए। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पे, ठीक है, डिजिट भी हूबहू सेम ही है जैसा कि विद्यार्थी बोल रहा था। कोई संख्या 1500 रुपया से बढ़कर 1680 रुपया हो जाता है तो प्रतिशत वृद्धि कितना का हुआ? तो भैया 1500 था और 1680 हुआ, आपसे पूछा कि कितना प्रतिशत की वृद्धि हुआ यानी कितना बढ़ा, तो कहोगे 1500 1680 होने का मतलब 180 बढ़ा, कितना में, तो कहोगे 1500 में। अतः हमें निकालना है प्रतिशत में, तो 100% से क्या कर देंगे, गुना कर देंगे।
अब यहाँ पे प्यार से काटोगे तो दो शून्य से दो शून्य कट जाएगा, ये बारह बार में कट जाएगा, यानी कहीं ना कहीं बारह प्रतिशत की वृद्धि हुआ, यानी कि दूसरा संख्या पहला से बारह परसेंट अधिक है। क्लियर है भाई, बात आ रही है समझ में आ रही है तो शेयर लाइक कर दीजिएगा। लाइक जो अभी तक नहीं किए हैं, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं कर लीजिएगा, क्योंकि मिलियन होने वाला है, 500 घट रहा है भाई। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे, ये वाला देखो, ये क्वेश्चन कह रहा था कि पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या बताएं जो 18, 15 और 21 से विभाज्य है, जो 18, 15, 21 से विभाज्य है। अगर इसका ऑप्शन रहता ना, ध्यान से समझना, क्योंकि इसका अगर ऑप्शन रहता तो इसको ऑप्शन से बनाना ज्यादा, एक मिनट, चलिए ठीक है, क्लियर है, बफलिंग हो रहा है, बफलिंग हो रहा है, चलो कोई बात नहीं है ना, कभी कभी हो जाता है। यहां पर देखो, अगर इसमें ऑप्शन चार होता ना तो ऑप्शन से बनाना ज्यादा बढ़िया होता, लेकिन ऑप्शन है नहीं, अतः बनाना ही पड़ेगा। तो बनाओगे कैसे, तो सबसे पहले पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखोगे, है ना, यानी ये वाला। अब इसमें क्या करोगे, चूंकि ये तीनों से कटना चाहिए तो तीनों का आपको निकालना होगा लसा। तीनों को क्या निकालना होगा, लसा। लसा कैसे निकालोगे, तो कहोगे भैया 21 को हम रख लेते हैं, यानी सात गुना तीन को हम रख लेते हैं। 18 इसमें नहीं है, 18 को हम डाल देंगे। 18 में छः, सॉरी 18 में छः गुना तीन है ना, यानी कि तीन इसमें है, तीन को छोड़ दो, छः को तुम डाल दोगे। 15 में तीन गुना पाँच है, यानी कि तीन आया हुआ है, पाँच को यहाँ पे क्या करोगे, डाल दोगे। क्लियर है। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा कितना, तो कहोगे छः पच्चीस तीस नब्बे नौ सत्तर तिरसठ, छः सौ तीस इसका एलसीएम आ जाएगा। तो पहला काम होगा ये तीनों का एलसीएम। लेकिन ध्यान रहे एग्जाम में क्वेश्चन को ऐसे हम नहीं करेंगे, ऑप्शन से करेंगे। वह ऑप्शन को देखेंगे जो बड़ा से बड़ा, वह ऑप्शन देखेंगे कि जो ये तीनों से कट रहा है, है ना, वही मेरा उत्तर होगा। ऐसा सिस्टम अपनाएंगे। अब क्या करेंगे, इसमें 630 से भागा देंगे, कहीं ना कहीं एक बार जाएगा दोस्त 630। क्लियर है, ये आ जाएगा 9 6 3। ये बेसिक तरीका है, बेसिक तरीका से एग्जाम में हम बनाने का प्रयास नहीं करेंगे। अब ये वाला 9 यहाँ पे उतरेगा, अब लगेगा, लगता है पांच बार, कहोगे जीरो, पाँच या पंद्रह के पाँच बाकी एक, सौ पच्चीस तीस एक इकतीस हो जाएगा, नौ हो जाएगा, चार हो जाएगा, पाँच हो जाएगा, पुनः उतरेगा नौ। अब आप यहाँ पे लगेगा नौ शका चौवन, है ना, नौ बार नहीं आठ बार लगा के देखो तो कहोगे जीरो, आठ या चौबीस के चार बाकी दो, आठ सका अड़तालीस दो हो जाएगा पचास, नौ पाँच चार, शेष इतना बच गया। यानी यानी कि 630 से अगर इसमें हम भागा दिए तो इतना ज्यादा हो गया, इतना क्या हो गया, ज्यादा हो गया। काश इतना अगर ये कम रहा होता तो यह संख्या 630 से कट जाता, 630 से कट जाता, यानी कि 18 से भी कट जाता, 15 से भी कट जाता, 21 से भी कट जाता। यानी वह संख्या कौन होगा, तो हम कहेंगे नौ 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 पाँच गुणों न है, पाँच गुणों में से इतना ज्यादा होने की वजह से नहीं कटा, अतः इसको हम इसमें से माइनस कर देंगे, चार फाइव नाइन को माइनस कर देंगे, यानी जीरो चार पाँच नौ नौ, यही मेरा प्रश्न का उत्तर होगा। लेकिन ध्यान रहे, ऐसे क्वेश्चन को हम बनाएँगे ऑप्शन से, पहला प्राथमिकता ऑप्शन का देंगे। क्लियर है भाई लोग? सर रीजनिंग में क्या क्या आ रहा है देखो, यहाँ पे <clears throat> दोनों को रीजनिंग में दोनों को क्वेश्चन कलेक्ट करना थोड़ा सा बहुत टाइम टेकन हो जाता है, इसी वजह से जो भी हम लाते हैं ठोस लाने का प्रयास करते हैं। जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में हूबहू आया है वही क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्प्ले करने का प्रयास करते हैं। अब ये वाला क्वेश्चन को देखिए थोड़ा सा, यहाँ पे एक क्वेश्चन आया था, है ना, एक विद्यार्थी एग्जाम हॉल से ही, एग्जाम हॉल में ही क्वेश्चन कॉपी पे लिख के ले आए थे, वही सारे सारे के सारे क्वेश्चन हैं। यहाँ पे कहता है कि यदि प्लस और माइनस एवं गुना और भागा को आपस में बदल दिया जाए तो निम्न का मान निकालें। ठीक है, यानी ये रीजनिंग का क्वेश्चन कर सकते हैं। कहता है कि प्लस और माइनस को आपस में बदल दिया जाए, ठीक है, और गुना और भागा के चिन्ह को भी आपस में बदल दिया जाए तो इसका मान क्या होगा। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, नहीं ये है पंद्रह, माइनस है ना तो माइनस को प्लस कर दोगे, भागा को गुना से बदल रहे हो, ठीक है, तो गुना चार कर दोगे, प्लस को घटाव कर दोगे, ये गुना को भागा कर दोगे, इसको हल कर दोगे, आपका आंसर भाई लोग आ जाएगा। पहले काकर पीछे भाग, तब गुना तब जोड़ घटाव, यानी पहले भाग का क्रिया करना होगा, छह हो जाएगा, इसको गुना करोगे भैया तो ये हो जाएगा बत्तीस। अब यहाँ पे कहोगे कि पंद्रह में छह गया नौ, बत्तीस और नौ कितना हो जाएगा इकतालीस, आपका प्रश्न का जवाब हो जाएगा। क्लियर है भाई लोग, सबका आ रहा है आंसर या नहीं आ रहा है? वो कैसे कर सकता है सर? चलिए क्लियर है यहाँ तक, कहीं किन्हीं को दिक्कत है तो बता दो भाई, कहीं किन्हीं को दिक्कत है तो बता दो, यहाँ तक क्लियर है, है ना। अब यहाँ पर देखिए ए वाला क्वेश्चन को, ए वाला क्वेश्चन को, है ना, डाटा लगभग है ना कुछ आगे पीछे हो सकती है, कोई बड़ी बात नहीं है। यहाँ पे कहता है किसी धन का आठ प्रतिशत, किसी धन का आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से दो वर्षों का साधारण ब्याज इतना है, तो इसी धन का इसी दर से दो वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। तो बनाने का बहुत तरीका है यहाँ पे। अगर आठ प्रतिशत की दर से तुम एस आई की बात करोगे, यहाँ पे देखो दो ढंग से इसको बना सकते हैं आप। अगर आठ प्रतिशत की दर से बात करोगे तो यहाँ पे एस आई भैया होता है सोलह परसेंट होता है ना, और सी आई होता है अठी अठी चौंसठ, यानी सोलह दशमलव चौंसठ परसेंट ये होता है। यानी कहीं ना कहीं आपका प्रश्न में ये 16 परसेंट का मान यहाँ पे इतना दे रखा है, आइए दशमलव चौंसठ ये ज़्यादा है, यानी दशमलव चौंसठ का भी मान निकाल लेंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा। यानी हम कहना क्या चाह रहे हैं, हम कहेंगे कि 16 परसेंट का वैल्यू यहाँ पे दे रखा है एक हजार रुपया, तो चक्रवृद्धि ब्याज पूछा है, सी आई पूछा है, यानी इतना का मान क्या होगा। तो ये पूरा का मान अगर निकालोगे तो कैलकुलेशन बड़ा हो जाएगा, अतः आप इसी का मान निकाल लो, यानी दशमलव चौंसठ का ही मान निकाल लो, इतना ज्यादा होगा और क्या, यानी कि हो जाएगा एक हजार बटा सोलह गुना जीरो दशमलव चौंसठ, ऐसे आप कर सकते हो था इसको। यानी ये दशमलव से भैया दो गो शून्य कट जाएगा और सोलह चौ चौंसठ का जाएगा, यानी चालीस रुपया। यानी क्या ये निष्कर्ष निकला कि ये दशमलव चौंसठ का मान चालीस पे आया और सोलह परसेंट तो रहेगा ही रहेगा, यानी चक्रवृद्धि ब्याज जो है दशमलव सोलह परसेंट ज़्यादा है, यानी सी आई क्या होगा, तो जो एस आई था ना उससे चालीस रुपया ज़्यादा होगा, यानी कि दस सौ चालीस रुपया होगा। देखो इसको कई ढंग से आप बना सकते हो, यहाँ पे सोलह दशमलव चौंसठ का मान निकालता तब भी डायरेक्ट उत्तर आ जाता, तो कैलकुलेशन थोड़ा काटने में आपको परेशानी होता, या फिर खंड बाई खंड तोड़ के निकाल सकता था कि एक हजार रुपया यहाँ पे कहीं ना कहीं दो वर्ष का ब्याज है, तो पहला वर्ष का हो गया 500 और दूसरा वर्ष का हो गया 500, ठीक है। ये एस आई हुआ, एस आई हुआ, लेकिन दूसरा वर्ष का एस आई तो बिल्कुल ब्याजों का ब्याज तो लगेगा ही, यानी 500 का, 500 का अगला वर्ष का 8% की दर से इसको ब्याज भी लगेगा, यानी कितना लगेगा भैया 40 रुपया। तो टोटल सी आई कितना हो जाएगा, कहोगे 500, 500, 1000 और 40, 1040 हो जाएगा। तो देखो बनाने का बहुत सा तरीका है, ऐसी कोई बात नहीं है। I am from Karnataka sir, you are biggest fan. चलो बढ़िया बात है, यहाँ तक किन्हीं को दिक्कत, क्या बात है भाई, आज बहुत कम बंदे हैं, क्या आप लोग शेयर नहीं किए हैं या लेट से हम शेड्यूल लगाए हैं, ये वजह से आप लोग बहुत कम है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन में। एक क्वेश्चन आपका ये था, ठीक है ना, ये यूज ऑफ अलजेब्रा पर क्वेश्चन था और बहुत ही आसान क्वेश्चन था, ठीक है, बहुत ही आसान क्वेश्चन था। अगर इसको गौर से आप देखोगे तो कुछ देर के लिए भैया इसको ए मान लो ना, तो ये हो जाएगा ए, ये भी हो जाएगा ए, इसको बी मान लो ना तो ये हो जाएगा बी, ये हो जाएगा बी। क्लियर है? इतना करोगे तो ऊपर में क्या आ जाएगा, तो कहोगे A square minus B square आ जाएगा। ऊपर में क्या आ जाएगा, A square minus B square आ जाएगा। क्लियर है? यहां तक कोई दिक्कत? अब A square minus B square का मतलब क्या होता है, A plus B into A minus B होता है, होता है या नहीं होता? बात को समझना। ई वाला को हम ए मान लिए तो ए गुना ए ए स्क्वायर, बी गुना बी बी स्क्वायर, यानी कि ई माइनस ई यानी ए स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर का मतलब क्या होगा, A plus B into A minus B होगा। यानी एक बार इसको जोड़ना होगा तो जोड़ दो, तो कहोगे चार और दो छः, छः और तीन नौ दशमलव छः, इतना हो गया गुना, है ना, ये हो गया। एक बार घटाना होगा, घटाओ तो कहोगे बारह में से चार गया आठ, ये बच गया दो, तो बारह में से छः गया छः और ये तीन में से दो गया एक, कितना आ गया ऊपर का मान, और नीचे क्या आ गया एक दशमलव छः आठ। तो भैया ई वाला सी वाला कट जाएगा, आपका उत्तर छः दशमलव नौ से आ जाएगा। देखिए यहाँ पे है ना, ये आपका प्रश्न का आंसर आ गया। क्लियर है? आई बात समझ में? आ रही है बात समझ में? आज आपको सारे क्वेश्चन देखने को मिल रहा है, है ना, लगभग एक्यूरेट ही मिल रहा है। क्लियर है भाई? मजा आ रहा है? एक बार तो येस येस कर दीजिए, अगर मजा आ रहा है तो येस येस कर दीजिए और, और शेयर भी कर दीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा बच्चे इसका फायदा उठा सकें। अब देखो ये तो हर एक शिफ्ट में हर एक दिन लगभग है ना ये वाला क्वेश्चन Reccurring वाला पूछ ही रहा है। यहाँ पे कहा कि द-, जीरो दशमलव दो सात सात पर Reccurring है, तो इसका मान कैसे निकालोगे? तो मैंने बताया है कि संख्या में से बिना Reccurring वाला को घटा देना और नीचे में Reccurring के बदले नौ और एक अंक पर Reccurring नहीं है अतः उसके बदले जीरो, यानी कि पच्चीस बटा नब्बे हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा पाँच बटा अठारह आपका प्रश्न का जवाब। यही हमारा प्रश्न का आंसर होगा।
क्लियर है भाई? यस सर, यस, बहुत अच्छा लग रहा है। क्लियर है? यहाँ तक किन्हीं को दिक्कत? आज इतना कम वाचिंग क्यों है, हमें एक बात समझ में नहीं आ रहा है, क्योंकि आज आपका चैनल मिलियन भी होने वाला है, है ना, एक मिलियन होने वाला है, यानी अभी ये हो गया है 9.99 लाख हो चुका है, इतना आपका सब्सक्राइबर हो चुका है, बहुत जल्द मिलियन होने वाला है। हो सके पढ़ाते पढ़ाते हो जाए, है ना। और जैसा कि मैंने बोला है कि मिलियन होने के बाद आपको कुछ ना कुछ तोहफा तो मिलना ही मिलना है, गिफ्ट तो मिलना ही मिलना है। आगे यहाँ पर देखिए अगला क्वेश्चन ये वाला छोटा कर देते हैं क्योंकि बहुत बड़ा करके लगा दिया है क्वेश्चन को, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा इस क्वेश्चन को, ये क्वेश्चन क्या कहता है कि आठ महिला, देखो ये टाइम एंड वर्क का क्वेश्चन है, अब बहुत मजेदार क्वेश्चन है, ठीक है। कहता है आठ महिला, यहाँ लिख देते हैं, कहता है आठ, आठ महिला, आठ वोमेन और बारह पुरुष, आठ वोमेन और बारह पुरुष किसी काम को दस दिन में करता है। क्लियर है, हम बारीकी से समझा रहे हैं, है ना। आठ महिला और बारह पुरुष किसी काम को दस दिन में करता है, एवं छह पुरुष और आठ महिला, एवं छह पुरुष, छह पुरुष और आठ महिला, आठ महिला उसी काम को, उसी काम को चौदह दिन में करता है, चौदह दिन में करता है। तो एक पुरुष उस काम को कितना दिनों में करेगा, एक पुरुष उस काम को कितना दिनों में करेगा। सबसे पहले तो ये सुन लीजिए कि यह जो क्वेश्चन आया था बिल्कुल इसी तरह का, बिल्कुल इसी तरह का, तरह का एक क्वेश्चन और था, एक क्वेश्चन और था, और था, उसमें, उसमें, उसमें डाटा चेंज था और यहाँ पे एक पुरुष उस काम को कितना दिनों में करेगा, वहां पे पूछा गया था कि एक महिला उस काम को कितना दिनों में करेगा। आई बात समझ में? यानी कि ऐसा दो क्वेश्चन था, एक ये क्वेश्चन था और एक क्वेश्चन बिल्कुल यही था, सिर्फ उसमें डाटा चेंज था और यहाँ पे एक पुरुष का पूछा गया था, वहां पे एक महिला का पूछा गया था। बात आ रही है समझ में? चलो अब हल करने का हम प्रयास करते हैं। यहाँ पे कैसे हल करेंगे, तो ई टोटल वर्क बराबर टोटल वर्क, यानी ई गुना ई बराबर ई गुना ई कर दो, ये फिर से निकल जाएगा। तो कहोगे डैश अस्सी अस्सी वोमेन प्लस हो जाएगा बारह दहा को बीस से एक सौ बीस में बराबर ई गुना ई करेंगे तो चौसठ का चौरासी, चौरासी मैन प्लस, चौदह अठी आठ सौ बत्तीस के दो बाकी तीन, एक बलोतल से, है ना, इतना बो में ये हो जाएगा। मैंने कुछ नहीं किया, ई गुना ई बराबर ई गुना ई बराबर ई गुना ई किया, दोनों क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको हल करने का प्रयास करते हैं तो 120 और 112 को इधर लाते हैं, ठीक है, गलती हो गया क्या, फिर से देखो यहाँ पे दस अठे अस्सी और बारह दहा को बीस से, ठीक है भैया, चौसठ का चौरासी और चौदह अठे बलोतल से, ठीक है। अब यहाँ पे इसको उधर कर देते हैं, इसको इधर ले आते हैं, ठीक है, या इसको उधर कर देते हैं, बोमेन को, यह है बोमेन, सॉरी यहाँ पे है जी, है ना, तो इसको बोमेन को उधर कर देते हैं और मैन को इधर ले आते हैं, तो 120 में से चौरासी, दस में से चार गया छः, ग्यारह में से आठ गया तीन, तीन मैन बराबर हो जाएगा अस्सी, घटेगा तो कहीं ना कहीं बत्तीस हो जाएगा, नहीं बत्तीस वोमेन हो जाएगा, ए हो जाएगा। अब इसको अगर काटिएगा दोस्त यहाँ पे तो कट जाएगा नौ चौ छत्तीस और आठ चौ बत्तीस, यानी कि नौ मैन बराबर हो जाएगा आठ औरत।
तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा कमेंट्स कर जरूर बताइएगा। मिलते हैं कल के क्लास में, जब तक खुश रहिए, मंगल रहिए। ओके बाय बाय।
क्लियर है? हमसे क्या पूछा है कि एक पुरुष उस काम को कितना दिनों में करेगा, तो एक पुरुष किसको बदलना चाहोगे जल्दी बताओ, तो कहोगे भैया इसको बदल लो ना। देखो आठ औरत बराबर नौ आदमी, तो ये आठ औरत को काट के क्या नौ आदमी बनाया जा सकता है? कहोगे जी। अब तुम क्या कहोगे यहाँ पे इसको देखकर, इसको देखकर कि नौ अशो पंद्रह आदमी किसी काम को, इसको हम दूसरा क्लास ले देते हैं, उसमें मैक्स न कर जाए इसलिए, ठीक है ना। नौ अशे पंद्रह आदमी किसी काम को चौदह दिन में करता है, तो एक आदमी उस काम को कितना दिनों में करेगा, यही आपका उत्तर होगा। तो डी टू का मान निकल जाएगा कितना, तो पंद्रह का वर्ग दो सौ पच्चीस में से पंद्रह माइनस कर दो, यानी कि दो सौ दस दिन आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है दोस्त, यहां तक किन्हीं को दिक्कत आई बात समझ में, है ना? तो ऐसा दो क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिला था। क्लियर है यहां तक किन्हीं को? सर आप हमारा कमेंट्स नहीं देखते हैं। अब बताओ भाई लोग, आपका कमेंट देखें कि क्वेश्चन का डिस्कशन दें, सबका समय कीमती है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब यहां पर देखिए चलते चलते जो कमेंट दिखाई दे देता है, ऐसे एक नजर तो कमेंट्स पर आता ही है। देखो मूल का एक क्वेश्चन बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन आया था, Dvighata samikaran का एक क्वेश्चन बहुत बढ़िया सा क्वेश्चन था और बिल्कुल वही क्वेश्चन जो कंसेप्ट आप जानते हैं उसी पर था। आप क्या करते थे, तो ए वाला और ए वाला को गुना करते थे, याद है या भूल जाइए, गुना करते हैं तो चार तिया बारह ए स्क्वायर इधर हो जाएगा बी स्क्वायर। आइए बात समझ में, जो कंसेप्ट है अगर नहीं जानते होंगे तो बनाना मुश्किल हो जाएगा, हम द्विघात पर वीडियो बनाए हुए भी हैं उसको देख लीजिएगा। ये दोनों को गुना करो तो चार तिया बारह ए स्क्वायर बी स्क्वायर हो जाएगा। अब भैया इसको ऐसा दो खंड में तोड़ना होता है कि जोड़ने पर ए वाला आ जाए, जोड़ने पर ए वाला आ जाए, यानी तो पहले आठ आना चाहिए, पहले आठ, तो बारह को जोड़ोगे तो कहोगे छह गुना दो कर देंगे तो भैया बारह तो हो जाएगा, नहीं दोनों को जोड़ेंगे तो बारह तो हो जाएगा, लेकिन ए स्क्वायर और बी स्क्वायर भी आना चाहिए, तो यहाँ पे ए स्क्वायर बी स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ पे भी ए स्क्वायर बी स्क्वायर भी हो जाएगा, बस आपका हल हो गया। यानी आपका मूल कौन होगा, आपका मूल कौन होगा, तो कहोगे भैया एगो मूल ई होगा, चिन्हवा बदल के, है ना, minus six A square B square, अब बटा में ई वाला डालना मत भूलिएगा, बटा में एक्स स्क्वायर का गुणांक जाएगा, ठीक है।
हमेशा जाता है वो। अब आप ही बताओ तो बटा में क्या हो जाएगा, थ्री ए स्क्वायर हो जाएगा। और दूसरा मूल कौन होगा, तो कहोगे plus two A square B square है तो लिख दो minus two A square B square, अब बटा में ई वाला यानी कि थ्री ए स्क्वायर। यही इसका हल होगा, एक्स का मान होगा, मूल होगा। कटता है भाई लोग तो काट देना, तो कहोगे ए स्क्वायर से ए स्क्वायर कट जाएगा, तीन दूनी छः कट जाएगा, यानी ये हो जाएगा माइनस टू बी स्क्वायर। और दूसरा मूल आपका होगा, कटेगा नहीं लेकिन ए स्क्वायर से स्क्वायर कटेगा तो ये होगा माइनस टू बटा तीन बी स्क्वायर। यही आपका प्रश्न का आंसर होगा। क्लियर है? अगर मूल पूछा होता तो। क्लियर है भाई? आ रही बात समझ में नहीं? देखो क्वेश्चन जब पूरा आता है ना तब समझ में आता है कि क्वेश्चन आसान है या इजी है। क्वेश्चन तो इजी ही हम कहेंगे, लेकिन ऐसा नहीं है कि बनाने में आपको टाइम नहीं लगेगा। एक बार शेयर अपने दोस्तों में कर दीजिएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन को यहाँ पे देखते हैं। अगला क्वेश्चन टाइम एंड वर्क का ही है, जैसा कि मैंने बोला अभी जस्ट मैंने बोला, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा आप, यहाँ पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा आप, है ना। एक क्वेश्चन ऐसा था, इसी तरह का एक क्वेश्चन और था जिसमें महिला का पूछा गया था, टाइम एंड वर्क का दो क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन टाइम एंड वर्क का ये वाला था, यानी कि टाइम एंड वर्क का तीन क्वेश्चन देखने को मिला था। अब ये क्वेश्चन क्या कहता है, ये भी अल्टरनेट का क्वेश्चन है लगता है, नहीं कहता है कि ए किसी काम को 20 दिन में करता है। गौर से समझिएगा, ए किसी काम को 20 दिन में, बी उसी काम को 30 दिन में, बी उसी काम को 30 दिन में करता है। फिर आगे बोलता है सी उसी काम को 60 दिन में करता है, सी उसी काम को 60 दिन में करता है। तो सबसे पहला काम हम क्या करते हैं दोस्त, कुल काम निकालते हैं। बफलिंग हो रहा है क्या? देखो तो जी सर आपका इसका अतिरिक्त क्वेश्चन करवाइए। चलो इतने कर लोगे बहुत है भाई। अब यहाँ पे कुल कितना हो जाएगा तो कहोगे 60 हो जाएगा। एक दिन का काम निकालना मत भूलिएगा, ये होगा तीन दो और एक। क्लियर है? अब पढ़ो क्वेश्चन क्या कह रहा है। क्वेश्चन कह रहा है कि प्रत्येक तीसरे दिन ए को बी एवं सी के साथ में मदद करता है, यानी ए को बी एवं सी एक साथ मिलकर, बी और सी एक साथ मिलकर ए को क्या करता है, मदद करता है प्रत्येक तीसरे दिन। यानी इसको कहने का मतलब है कि पहला दिन ए करता है, दूसरा दिन भी ए करता है, लेकिन तीसरा दिन ए को मदद करने के लिए बी और सी पहुंच जाता है। ये दोनों इसको मदद करने के लिए, यानी कि तीनों मिलकर काम करता है। अगर यह क्रम जारी रहे तो पूरा काम कितने दिनों में समाप्त होगा, आप ही बताओ। अगर ए पहला दिन करता होगा तो तीन काम, बी करता, सॉरी पहला दिन भी दूसरा दिन भी ए करता होगा तब भी तीन काम, और तीसरा दिन ए करेगा तीन, बी भी करने के लिए आ जाएगा तो ये दो काम निपटा देगा, सी भी आ जाएगा तो एक काम निपटा देगा, यानी कि तीसरा दिन इतना काम हो जाएगा। यानी एक दो तीन दिन में भैया राउंड पूरा हो रहा है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे तीन दिन में किया गया काम, तीन दिन में किया गया काम, कितना होगा? कहोगे तीन तीन सौ तीन नौ तीन बारह काम, यानी तीन दिन में इस हिसाब से बारह काम निपट जाएगा। हमको करना है टोटल साठ काम, तो कितना से गुना किया जाए कि ये साठ में परिणत हो जाए? तो कहोगे भैया पाँच से कर दोगे तो साठ काम हो जाएगा। इधर पाँच से तो इधर भी पाँच से करना होगा, यानी दिन टोटल लग जाएगा पाँच या पंद्रह दिन, यानी पंद्रह दिन में पूरा काम समाप्त हो जाएगा। क्लियर है भाई? आ रही है बात समझ में? तो बोलो येस, नहीं आ रहा है तो नो। ये क्या हो गया? सचमुच बहुत कम वाचिंग है, मजा नहीं आ रहा है, है ना? लगता है आप लोग उब गए हैं। एक बार शेयर अपने दोस्तों में कर दीजिए, लाइक भी कर दीजिए, ताकि है ना मजा आए डिस्कशन का। प्यार प्यार sir ji, sir I love you, thank you. ठीक है, क्लियर है? आई बात समझ में? आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। ये वाला क्वेश्चन देखिए, ये अलजेब्रा का क्वेश्चन कुछ ये ढंग का था, पता नहीं आंकड़ा में कुछ गड़बड़ी हमको लग रहा था, लेकिन जो आंकड़ा मेरे पास पहुंचा है उसी के अनुसार हम आपको बता दे रहे हैं, है ना। इतना स्क्वायर माइनस इतना स्क्वायर। अगर दोस्त इसको आप ए मान लेते हो और इसको आप बी मान लेते हो, यहाँ पे स्क्वायर छूटा हुआ है, यहाँ पे ध्यान देना, यहाँ पे स्क्वायर होगा, एक कोष्ठ के ऊपर यहाँ पे स्क्वायर होगा, ठीक है, स्क्वायर होगा। अब इसको तुम बी मान लेते हो, इसको तुम बी मान लेते हो, तो कहीं ना कहीं A square minus B square के फॉर्म पे टूट जाएगा, जिसका मतलब होता है A plus B into A minus B, जिसका मतलब होता है A plus B into A minus B, यानी ये दोनों को एक बार जोड़ना होगा और एक बार क्या करना होगा, घटाना होगा। यानी कि अगर जोड़ोगे, पहले जोड़ते हैं, पहले जोड़ते हैं, अरे भैया ये ए स्क्वायर हो जाएगा, ये क्या हो जाएगा, ये वाला बी स्क्वायर हो जाएगा, तो इसका मतलब क्या होगा, A plus B into A minus B होगा ना, यानी एक बार जोड़ेंगे और दूसरे बार क्या करना होगा, घटाना होगा। चलो एक बार जोड़ते हैं, तो जोड़ेंगे तो एक्स स्क्वायर में एक्स स्क्वायर जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, कहोगे टू एक्स स्क्वायर हो जाएगा। ये प्लस एम स्क्वायर है, ये माइनस एम स्क्वायर है, तो इससे क्या होगा, कट जाएगा। फिर उसके बाद ये माइनस जेड स्क्वायर है, ये प्लस जेड स्क्वायर है, तो ये भी कट जाएगा। यानी जब जोड़ोगे तो मात्र इतना मिलेगा, ठीक है। गुना अगले बार क्या करोगे, एक क्रिया तो हो गया, अगले बार क्या करोगे तो ये वाला में से इसको घटाओगे। चलो भैया घटाते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे घटाते हैं, है ना, समझने के लिए यहाँ पे चिन्ह लगा रहे हैं। जब घटाओगे दोस्त, इसको घटाओगे तो ये माइनस में परिणत हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, और ये वाला भी क्या हो जाएगा आपका, माइनस हो जाएगा। अब देखो घटाओगे तो क्या होगा, तो एक्स स्क्वायर प्लस और माइनस क्या होगा, कट जाएगा, है ना, एम स्क्वायर जुड़ जाएगा, तो एम स्क्वायर एम स्क्वायर ये हो जाएगा टू एम स्क्वायर, और ये होगा माइनस जेड स्क्वायर, ये भी माइनस जेड स्क्वायर, यानी कि माइनस टू जेड स्क्वायर हो जाएगा। आई बात समझ में तो बोलो येस, नहीं आया तो बोलो राम राम, है ना, नहीं आया तो बोलो राम राम। अब इसको हल कर दीजिएगा, आपका आंसर भाई लोग आ जाएगा। कहोगे इस दोनों में दो है ना, तो ये दो को बाहर निकाल लो, दो को बाहर निकालोगे तो इसके साथ गुना हो जाएगा, तो हो जाएगा चार एक्स स्क्वायर, अंदर बच जाएगा एम स्क्वायर माइनस का जेड स्क्वायर। अब और हल करना चाहो, या अगर गुणनखंड फॉर्म इसका पूछा होता तो तुम कहता इतना A square minus B square के बीच में फिर टूट जाएगा, यानी कि M plus Z into M minus Z ये हो जाएगा। अब क्या ऑप्शन था, ऑप्शन ये था, ये था, उसके अनुसार आप टिक आउट मार दोगे, या इसमें कुछ चेंजिंग था तो उसके अनुसार आप हल कर लोगे। क्लियर है भाई? क्लियर है सर? क्लियर है? कहीं को दिक्कत? अब आगे देखते हैं अगला क्वेश्चन, ये वाला। तो ये वाला क्वेश्चन जो है, है ना, बहुत आसान क्वेश्चन है। यहाँ पे कुछ नहीं करना था, यानी कि इसमें इधर करके बता दूं आपको, इसमें आपको ऊपर और नीचे ठीक वन प्लस साइन थीटा से गुना कर देना था, नीचे भी वन प्लस साइन थीटा से गुना कर देना था, बस और कुछ भी नहीं। जो ही गुना करता तो one plus sine theta into one plus sine theta, तो वन प्लस साइन थीटा का होल स्क्वायर, उसका वर्गमूल निकालोगे तो बच जाएगा one plus sine theta. Clear है? नीचे में one minus sine theta into one plus sine theta बराबर वन माइनस साइन स्क्वायर, जिसका मतलब होता है कॉस स्क्वायर थीटा, नहीं one minus sine square theta आ जाएगा, जिसका मतलब होता है कॉस स्क्वायर थीटा। यानी ये दोनों को गुना करोगे तो आ जाएगा वन माइनस साइन स्क्वायर, जिसका मतलब होता है कॉस स्क्वायर थीटा, और कॉस स्क्वायर थीटा का वर्गमूल निकलेगा नीचे तो ये हो जाएगा कॉस थीटा। ऐसे अब यहाँ पे अलग अलग कर देना था, यानी वन प्लस कॉस थीटा कर देना था और प्लस साइन थीटा बटा कॉस थीटा कर देना था। क्लियर है? यानी आपका उत्तर यहाँ पे आ जाता वन बटा कॉस को हम कहते हैं सेक थीटा और इसको हम कहते हैं टेन थीटा, यानी सेक प्लस टेन मेरा प्रश्न का आंसर होता। क्लियर है भाई? कहीं किन्हीं को दिक्कत? सर आपका वीडियो बहुत देखते हैं, बहुत बारीकी से देखते हैं। चलो बहुत बहुत धन्यवाद। आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन एक कहीं ना कहीं ऐसा था, ठीक है, ये भी क्वेश्चन कहीं ना कहीं द्विघात समीकरण जैसा था, लेकिन इसको हम दो ढंग से बनाते। अगर ऑप्शन दिया हुआ रहता तो ऑप्शन की मदद से बनाते, ऑप्शन ना भी है तब भी हम सोच के बनाते। तो सबसे पहले इसको हम बेसिक तरीका से समझते हैं, उसके बाद आपको हम उस तरीका समझाते हैं कि और कैसे बनाया जा सकता था इजी में। कहता है दो क्रमागत संख्याओं के वर्गों का योग 313 है। दो क्रमागत संख्या, मान लो एक संख्या x है और दूसरा क्रमागत मतलब लगातार क्या होगा, x प्लस वन होगा। कहता है कि इसके वर्गों का योग 313 है, यानी x का वर्ग करोगे और प्लस ओ प्लस ओ वन का वर्ग करोगे तो ये भैया आएगा 313। इसका कहने का मतलब ये है, ठीक है। अब इसको तोड़ोगे तो हो जाएगा x square plus x square plus two x और प्लस का वन बराबर 313। अब यहाँ पे और हल करोगे तो हो जाएगा टू एक्स स्क्वायर प्लस का टू एक्स, ये इधर आएगा तो माइनस तीन सौ बारह बराबर जीरो। अब दो सम में है तो दो को कॉमन निकाल लोगे तो हो जाएगा x square plus x minus पंद्रह दूनी तीस, छह दूनी बारह, इतना आ जाएगा। क्लियर है? दूसरे समय भागा दे दिए। अब देखो ये बिल्कुल द्विघात समीकरण आ गया ना। अब द्विघात समीकरण बनाने का नियम है कि अगर एक्स स्क्वायर का कोई गुणांक नहीं है तो सिर्फ इसी को ऐसा दो खंड में तोड़ेंगे कि हम बार बार बोलते हैं, हमारा एक एक बात पे ध्यान देना, हम बार बार बोलते हैं कि इसको ऐसा दो खंड में तोड़ना है कि एक क्रिया करने पर, बहुत लोग कंफ्यूज रहता है कि जोड़ने पर घटाने पर नहीं, ये वाला क्रिया करने पर, यानी माइनस है तो माइनस करने पर, प्लस है तो प्लस करने पर, बीच वाला आ जाए, यानी कि प्लस वन आ जाए, कुछ नहीं मतलब प्लस वन आ जाए। तो कहोगे भैया बारह गुना तेरह करना दो, बारह गुना तेरह करना दो, यानी तेरह गुना बारह करना दो, गुना करने पे इतना आ जाएगा, और घटाने पे प्लस एक आने का मतलब ये प्लस कर दो, ये क्या कर दो, माइनस कर दो, यानी एक होगा प्लस तेरह, एक होगा माइनस तेरह, यानी कि एक्स का मान अगर आप निकालोगे, एक्स का मान अगर निकालोगे तो ये माइनस तेरह हो जाएगा, और दूसरा क्या हो जाएगा, ये माइनस बारह है तो प्लस बारह हो जाएगा, यही एक्स का मान निकलेगा। यानी माइनस वाला तो मान आपका होगा नहीं, माइनस वाला मान होगा नहीं, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा, तो कहोगे पहला संख्या बारह और दूसरा हो जाएगा बारह प्लस ओ वन यानी कि तेरह। आपसे छोटी संख्या पूछा है तो बारह आपका प्रश्न का उत्तर होगा, क्लियर है। लेकिन यहाँ पे दो लगातार संख्या के वर्गों का योग तीन सौ तेरह था, तो क्या थोड़ा सा दिमाग आप नहीं लगा सकते थे, थोड़ा सा दिमाग नहीं लगा सकते थे कि भैया दस का वर्ग करते हैं तो सौ होता है और सौ प्लस सौ करते हैं तो दो सौ, यानी इससे कम ही रहता है। अगर ग्यारह का वर्ग करते हैं तो एक सौ इक्कीस दूनी दो सौ बयालीस से कम ही रहता है। बारह का वर्ग एक सौ चौवालीस दूनी दो सौ अट्ठासी, बारह का वर्ग कर रहे हैं और दो बार करते हैं दो सौ अट्ठासी, तेरह का वर्ग एक सौ उनहत्तर ज्यादा हो जाता है, दो बार जोड़ोगे तो, यानी कहीं ना कहीं यह संख्या जो है भैया, यह संख्या जो है भैया बारह का वर्ग और तेरह का वर्ग करने पे आ जाएगा। एक सौ चौवालीस प्लस एक सौ उनहत्तर अगर करोगे, नौ चार तेरह के तीन बाकी एक, सात चार बाकी एक, तीन सौ तेरह आ जाएगा। यानी कि वह संख्या छोटी कौन है, तो कहोगे छोटी संख्या है बारह, और बड़ी संख्या कौन है, तो कहोगे तेरह। ऐसे भी दिमाग लगाता तो आराम से निकल जाता, कहीं कोई दिक्कत नहीं था। और ऑप्शन रहता तब तो और आसान हो जाता, नहीं ऑप्शन रहता तो बनाना और आसान होता, और नहीं अगर ऐसा करते तो फिर ऐसे आपको बनाना पड़ता। अगर वीडियो बढ़िया लगता है तो लाइक शेयर करना मत भूलिए। Okay, bye bye.